दोस्तों, गर्मियां आने वाली है और गर्मियां ऐसे लोगों के लिए बड़ी ही परेशानी का कारण होती है जो पहले से ही शरीर में अतिरिक्त गर्मी, अतिरिक्त ऊष्मा जिनके बनी रहती हो, जिन्हें त्वचा से संबंधित समस्याएं हो या फिर पसीना जिन्हें अधिक आता हो। इसके अलावा शरीर के किसी भी हिस्से में बने रहने वाली जलन की सी अनुभूति होना जैसी समस्याओं से पीड़ित रोगियों के लिए गर्मियों का समय बड़ा ही परेशान कर देने वाला होता है। तो दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औषधि के बारे में बताएंगे जो ना केवल आपकी इन सभी समस्याओं से आपको मुक्ति प्रदान करने का कार्य करेगी, बल्कि हृदय को यह बल प्रदान करती है, त्वचा रोगों को यह दूर करने का कार्य करती है, साथ ही साथ धातु की कमी और प्रजनन क्षमता को सुधारने जैसी बहुत सी समस्याओं में इसका प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, बहुत ही रोचक, बहुत ही महत्वपूर्ण आज की यह जानकारी आप सभी के लिए रहने वाली है। वीडियो अंत तक अवश्य देखिएगा। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं खसखस की, जिसे पोपी सीड, पोस्ता दाना, पोस्तो आदि नामों से उच्चारित किया जाता है। आप में से बहुत से लोगों के घरों पर इसका प्रयोग रसोई में भी होता होगा, परंतु आज के इस वीडियो में मैं इस औषधि के आपको कुछ बेहद ही असाधारण चिकित्सीय गुण बताने वाला हूं, जिसके प्रभाव से आप अपनी ऐसी समस्याओं को दूर कर सकते हैं जिसका इलाज कई बार बहुत सी महंगी औषधियों का प्रयोग करने के पश्चात भी संभव नहीं हो पाता। नींद की कमी, जिन लोगों को नींद कम आती है, नींद अच्छी प्रकार से नहीं आती, ऐसे लोग यदि रोज रात को सोने से पूर्व गर्म दूध में एक चम्मच खसखस के बीज डालकर यदि प्रयोग करते हैं तो ना केवल नींद अच्छी प्रकार से आने लग जाती है, बल्कि आप सुबह उठकर खुद को तरोताजा अनुभव करेंगे। मानसिक तौर पर होने वाले बहुत से रोगों में भी इस प्रकार आप खसखस का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका प्रयोग खून की कमी, हड्डियों की कमजोरी और शरीर में अतिरिक्त गर्मी का बने रहना जैसी समस्याओं में भी लाभ प्रदान करता है। ऐसी अवस्थाओं में भी आपको इसका प्रयोग रोज रात को सोने से पूर्व गर्म दूध के साथ करना चाहिए। वहीं जिन लोगों को कब्ज की शिकायत रहती है, वह भी यदि खसखस के बीजों को रोज रात को सोने से पूर्व गर्म दूध के साथ प्रयोग करते हैं तो कब्ज की समस्या में बहुत ही अच्छी राहत अनुभव होती है। इसके अलावा जिन लोगों को मोटापा, हाई कोलेस्ट्रॉल, हाई बीपी जैसी समस्याओं से जूझना पड़ता है, वो यदि खसखस का प्रयोग रोज रात्रि को सोने से पूर्व गर्म दूध के साथ करते हैं तो ना केवल उनके वजन में कमी आती है, साथ ही साथ हाई ब्लड प्रेशर और हाई कोलेस्ट्रॉल जैसी समस्याओं में भी यह राहत प्रदान करता है। इसके अलावा जिन लोगों के मुंह में बार-बार छाले होते हैं, ऐसे लोग यदि रोज रात्रि को सोने से पूर्व एक चम्मच खसखस के बीज और लगभग इतनी ही मात्रा में पिसी हुई मिश्री गर्म दूध के साथ प्रयोग करते हैं तो कुछ ही दिनों में उनका यह रोग समाप्त होना प्रारंभ हो जाता है। बहुत ही लाभकारी यह प्रयोग है, अवश्य आजमा कर देखिएगा। इसके अलावा खसखस के बीजों में calcium, potassium, magnesium, folic acid, vitamin B six और ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिसके कारण इसका लगातार प्रयोग अपने आप में ही बहुत से रोगों को दूर करने का कार्य करता है। प्राकृतिक तौर पर त्वचा और बालों की चमक को बढ़ाने का कार्य करता है। साथ ही साथ शरीर में अतिरिक्त गर्मी का बने रहना, ऐसी अवस्था में रोज सुबह साधारण जल के साथ एक चम्मच खसखस के बीज और इतनी ही मात्रा में पिसी हुई मिश्री आप मिलाकर पीना प्रारंभ कर दीजिए। आप कुछ ही दिनों में देखेंगे इस प्रयोग से आपके शरीर में अतिरिक्त ऊष्मा शांत होना प्रारंभ हो गई है, भूख अच्छी प्रकार से लगने लग जाती है और जो घबराहट, बेचैनी जैसी स्थिति आपके साथ सदैव बनी रहती थी उसमें भी आपको काफी राहत अनुभव होना प्रारंभ हो जाता है। खसखस के बीजों में पाए जाने वाला अल्कलॉइड शरीर में मौजूद अतिरिक्त कैल्शियम को सोख कर किडनी में बनने वाली पथरियों को भी रोकने का कार्य करता है। वहीं पुरुषों व महिलाओं दोनों में प्रजनन क्षमता की यह वृद्धि करता है। खसखस के बीजों का लगातार प्रयोग पुरुषों में धात की समस्या से मुक्ति प्रदान करवाता है। वहीं जिन लोगों के शरीर में शरीर की सबसे अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण धातु बहुत ही कम मात्रा में बनती है, वह यदि खसखस के बीज, बबूल का गोंद और गोंद का तीरा, इन, इन तीनों की लगभग आधी आधी चम्मच की मात्रा रोज रात्रि को आप पानी में भिगो दें। अब सुबह इसमें थोड़ी सी पिसी हुई मिश्री मिलाकर आप पी जाइए। ना केवल धातु की मात्रा में वृद्धि होगी बल्कि उसके पतलेपन की समस्या से भी छुटकारा दिलाने का बहुत ही प्रभावी रूप से कार्य करता है। इसके अलावा त्वचा से संबंधित विभिन्न समस्याओं में पोस्तादाना के बीजों को पानी के साथ पीसकर उसका लेप त्वचा पर लगाने से काफी अच्छा लाभ प्राप्त होता है। वहीं जलन आदि की अनुभूति में भी ऐसा प्रयोग आप कर सकते हैं। हालांकि बहुत ही लाभदायक औषधि है, परंतु बहुत अधिक मात्रा में इसका प्रयोग एक साथ करना उल्टी, घबराहट, बेचैनी जैसी स्थितियां उत्पन्न कर सकता है। इसके अलावा हमेशा पके हुए बीजों का ही आपको प्रयोग करना चाहिए, कच्चे बीज हानि पहुंचा सकते हैं। वहीं यदि कोई खिलाड़ी इसका प्रयोग करने का विचार कर रहा है तो उसे मैं चेतावनी देना चाहूंगा, अधिकतर ड्रग टेस्ट में इसके प्रयोग से आपको परेशानी उत्पन्न हो सकती है, अर्थात ड्रग टेस्ट में फेल होने की संभावना अधिक है, पूरी पूरी है अगर आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो। इसके अलावा और भी अन्य बहुत सारे लाभ या औषधि प्रदान करने की अपने अंदर क्षमता रखती है। आवश्यकता है केवल प्रयोग करने का सही तरीका जानने की। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास इसे शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सवाल, अपने सुझाव मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइए। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आगे चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।